नमस्कार दोस्तों, यद्यपि बहुत सारी सूचनाएं, बहुत सारी न्यूज़ कवर करते हुए मुझे महसूस होता है कि मैं आपको कुछ काम किया, कुछ इन्फॉर्मेटिव चीज़ बता रहा हूँ जो कहीं ना कहीं आपके करियर में, आपकी लाइफ की चीज़ों में, आपकी डिसीजन मेकिंग में काम आएगी। बट आज जिस सूचना को लेके मैं आपके सामने आया हूँ उसने मुझे ही बड़ी ही असमंजस की स्थिति में रख दिया है, क्योंकि जिस सूचना की मैं बात कर रहा हूँ वो जुड़ी हुई है युवा पीढ़ी से। युवा पीढ़ी कहीं की भी हो, चाहे मेरे देश की हो, चाहे मेरे पड़ोसी देश की हो, चाहे किसी और देश की हो, युवा पीढ़ी ही मानव जाति जो है, ह्यूमन जो रेस है, उसका भविष्य निर्धारित करने की सारी जिम्मेदारी उस युवा पीढ़ी पे। लेकिन आज की तारीख में जो युवा पीढ़ी जिस तरीके की हिंसक गतिविधियों में इन्वॉल्व होती पाई जा रही है, मैं वापस से कहता हूं, ज़रूरी नहीं वो मेरी कॉलोनी की हो, ज़रूरी नहीं कि वो मेरे समाज की हो, ज़रूरी नहीं कि वो मेरे राज्य की हो या मेरे देश की हो, पूरे विश्व की बात करता हूं, क्योंकि हम मानव हैं, सबसे ऊपर हम मनुष्य हैं, और मनुष्य होते के होने के नाते हम जिस तरीके की गतिविधि करेंगे, हमारा जो अस्तित्व है, मानव जाति का जो अस्तित्व है, उसी बात पर निर्भर करता है। क्यों इतना दुखी हूं मैं, इस चीज की चर्चा करूंगा, कहां की न्यूज है इस चीज की भी चर्चा करूंगा। नाम है मेरा ऋषि सुधांशु पांडे, प्राउड इंडियन हूं, लेकिन एक मानव होने के नाते मैं अपने आप से कभी ये कई बार ये सवाल पूछता हूं जिस न्यूज़ को आपको लेके आया हूं। बाकी सब चीजें ऐसे ही सवालों से कभी आने वाली जो न्यूज़ है उससे संबंधित कभी आपके मन में ऐसे विचार आए हैं, जो भी सवाल आए तो प्लीज़ मुझसे डिस्कस कीजिएगा, और कोशिश करूंगा मैं कि उन सभी सवालों के आपके डाउट्स के, क्योंकि युवा मन है, सवाल आते हैं, मैं जायज़ समझता हूं, और काफ़ी डाउट्स भी होते हैं, लेकिन एक तरीके हैं उन सवालों को समाधान किया जा सकता है, उन सवालों को सॉल्व किया जा सकता है। सकारात्मक रहना जीवन में सबसे बड़ी बात है, आशावाद सबसे बड़ी ताकत है। तो प्लीज जब भी ऐसे कोई सवाल आए तो जरूर मुझसे बात करने की कोशिश कीजिएगा। Students grabbed scissors for defense and escaped out a window in deadly Michigan shooting. The suspect has been charged with murder. एक बच्चा जो विद्यालय में पढ़ने जा रहा है, उसने बंदूक उठा के गोलियां चला दी, जिसमें चार लोगों की मौत हो गई और एक मरने वाला बच्चा चौदह वर्ष का था, फोर्टीन ईयर्स। जिस बच्चे ने गोली चलाई वो खुद एक बच्चा था, अठारह वर्ष से कम आयु थी उसकी। जितने भी लोग मरे उस सब की आयु अठारह वर्ष से ही कम थी। एक बच्चा विद्यालय में इस गतिविधि को कर रहा है। ये मानव होने के नाते हमारे ऊपर प्रश्न है कि इतनी क्या हमारे संस्कार या हमारा जो सिस्टम है वो कमजोर हो गया है? क्या हम इस तरीके की हिंसक गतिविधियों को सपोर्ट करेंगे? खास तौर पर वेस्ट में, वेस्ट का मतलब है जो सिविलाइज्ड सोसाइटी जो अपने आप को कहलाती है, सभ्य समाज, वहां इस तरीके की इतनी गतिविधि क्यों बढ़ गई है? क्यों आए दिन स्कूलों में गोलाबारी हो रही है? इस इस साल में दो हज़ार इक्कीस में वहां के ट्वेल्व कैंपस में 40 से ज्यादा इस तरीके की घटनाएं हो चुकी हैं जिसमें शूटिंग शामिल है। ये सवाल मैं सबसे पूछ रहा हूं, आपसे, खुद से और पूरे समाज से और हम सबसे कि हमारे संस्कार क्यों इतने वीक हो गए हैं कि student यानी विद्यार्थी जो शिक्षा प्राप्त करके कुछ बड़ा और बेहतर करने जा रहा है उसे गोली चलानी पड़ रही है। तालिबान, अफगानिस्तान की स्थिति हमें मालूम है, मिडिल ईस्ट की स्थिति हमें मालूम है, और जो सो कॉल्ड सभ्य समाज होते थे वहां ऐसा हो रहा है। बाकी सब जगह तो समझ सकते हैं कि शिक्षा और स्वास्थ्य की सेवाएं नहीं है, भुखमरी है, बहुत सारी समस्याएं हैं, वहां मजबूरी, एक एक्सट्रीम मजबूरी पे जाके ऐसा हो रहा है। लेकिन सभ्य समाज में ऐसा होता है तो सभ्य समाज को देखना होगा कि उसकी सभ्यता किस दिशा में जा रही है। और यह पूरी मानव जाति के लिए एक चुनौती है, क्योंकि कल को वो ही बच्चा हो सकता है इसी प्रकार की मनोवृत्ति वाला बच्चा उनका एक प्रेसिडेंट बन जाए, और वो प्रेसिडेंट फिर किस तरीके की गतिविधि रखेगा, इससे पूरे विश्व को प्रभाव पड़ने वाला है। Here is why a suspect Michigan school shooter has been charged with terrorism. वहां पे एक एक्ट है जिसके कारण ऐसा हुआ है। 15 years old charged with terrorism, murder in deadly Oxford high school. और ये मैं बता दूं आपको, जो oxford high school की जो शूटिंग हुई है 2018 के बाद से अमेरिका की सबसे घातक शूटिंग्स में से एक है। पूरी डिटेल और उसका आप ताज्जुब ये मानिएगा, देखिए न्यूयॉर्क जो पोस्ट है उसकी भी न्यूज है, student grabbed scissors calculator as defence during Michigan school shooting. एक बड़ी ही अजीब सी महसूस बात हुई कि विकिपीडिया पे ये इस तरीके से अपडेट हो चुका था। इतना टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड जो चीज है कि एक दिन में इवेंट खत्म होती है, विकिपीडिया पे एनसाइक्लोपीडिया जो है फ्री, उस पे चीजें अपडेट हो रही हैं। इतना भौतिक रूप से, इतना टेक्नोलॉजिकल एडवांस्ड रूप से समाज इस तरीके की हिंसक गतिविधियों में इन्वॉल्व है, तो कहीं ना कहीं हमारे जो वैल्यू सिस्टम है, हमारा जो मूल्य सिस्टम है, कहीं ना कहीं उसमें कुछ तो समस्या है। इंफॉर्मेशन सारी दी हुई है कि 30 नवंबर 2021 को एक gunman open fire on students and staff at Oxford high school, जो कि डेट्रॉइट में था, Oxford township, Michigan, United States of America. 4 बच्चे उसमें मारे गए और 7 लोग उसमें घायल हुए हैं, जिसमें कि एक टीचर भी शामिल था। सस्पेक्ट जो था वो 15 वर्ष का बच्चा था, क्रम्बले, ईथन क्रम्बले जिनका नाम है, और जिन्हें कि अभी कस्टडी में ले लिया गया है। उन्हें एक एडल्ट के रूप में चार्ज किया गया और उनके ऊपर टेररिज्म का भी चार्ज लगाया गया है। डेडलीस्ट school shooting थी यूनाइटेड स्टेट्स में, Santa Fe high school shooting जो 2018 में हुई थी, उसके बाद से आप और मैं अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। इससे पहले एक न्यूज और समझा देता हूं कि जो वेपन था, अथॉरिटीज ने कहा है जो वेपन यूज किया गया नाइन एम एम सिक्स और S P two zero double two सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल, उसे अभी क्रम्बले के जो फादर हैं उन्होंने चार दिन पहले ही खरीदा था। तो पुलिस का यह कहना है कि it is a premeditated, pre planned, everything was planned. और कुछ वीडियोस भी उसके पास मिले हैं, ऐसा उसके पास एक डॉक्यूमेंट भी मिला है जिसमें उसने लिखा है कि मैं स्कूल में जाके गोलीबारी करूंगा, शूटिंग करूंगा, लोगों को मारूंगा। इस तरीके की उसमें गतिविधि का उल्लेख है, वीडियो बनाया हुआ है। क्या ये ऐसे ऑनलाइन गेम्स हैं हिंसक गतिविधियां बढ़ाने की? क्या हमारी माता-पिता के रूप में होने वाली परवरिश में कमी हो गई है? क्या हम ज्यादा मेटरलिस्टिक नहीं हो गए? क्या जीवन का जो महत्व है वो कम हो गया है? क्यों नेचर को हम शोषण पे करने पे तुले हुए हैं? ये बहुत सारे सवाल हैं जो प्लीज आप लोग भी सोचिए, मैं भी सोचता हूं, और कोशिश करें कि इन सब सवालों के बेहतर जवाब दें। नहीं तो जो इवोल्यूशन से हम जानवर से इंसान बने थे, कहीं ना कहीं हम इंसान से पुनः जानवर बनते जा रहे हैं। इसी सवाल को छोड़ के कमेंट बॉक्स में अगर आप इसका कुछ समाधान दें या कुछ चर्चा कर सकते हैं तो बहुत वेलकम है। बट यह चिंतन, मनन और निधिध्यासन का एक प्रश्न है। जय हिंद, जय भारत।